राधे राधे दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल मन की भक्ति में बहुत बहुत स्वागत है तो कभी कभी हमारे मन मस्तिस्क में ये सवाल उठता रहता है कि संसार में आखिर सबसे बड़ा कौन है तो संसार में सबसे बड़ा कौन है इस प्रश्ण के संदर्व में बता रहे हैं कि एक बार अर्जुन अपने मित्र स्रीकष्ण के साथ बन में गूम रहे थे अचाना कि अर्जुन के मन में एक प्रश्ण आ गया और उन्होंने भगवान की तरफ देखा तो स्रीकष्ण ने मुस्कराते हुए का कि हे पार्थ क्या पूछना चायते हो पूछो अर्जुन ने कहा कि हे माधव पूरे ब्रम्हांड में सबसे बड़ा कौन है स्रीकिष्ट ने कहा कि हे पार्थ सबसे बड़ी तो मुझे धर्ती रिखती है पर इसे समुद्र ने घेर रखा है मतलब यह बड़ी नहीं है समुद्र को भी बड़ा नहीं कहा जा सकता है इसे अगस्त्रिशी ने पी लिया था इसका मतलब है अगस्त्रिशी सबसे बड़े हुए पर बेभी आकास के कौने में चमक रहे हैं इसका मतलब आकाश बड़ा है पर उस आकास को भी मेरे बामन उतार ने अपने एक पग में नाप लिया था इसका मतलब सबसे बड़ा मैं ही हूँ, पर मैं बड़ा कैसे हो सकता हूँ, क्योंकि मैं अपने भक्तों के हिर्दे में बास करता हूँ, अथात सबसे बड़ा मेरा भक्त है, इस तरह भक्त के हिर्दे में भगवान बसते हैं, इसलिए संसार में सबसे बड़ा भगवान का भक् है भगवा चोले के भीतर भगवान के दर्सन के इक्षा गरत है इश्वर सभी के भीतर है अपने कर्मों को सत्मार पर ले जाना ही इश्वर की भक्ती है और उसकी चाहे में खुद को धोका देना है इश्वर को धोका देने के बराबर है मनुस्य इश्वर से डरता है जो की अर और अगर प्रतेक मनुस्य परहित का विचार करें तो यह कभी गलब नहीं होगा आज के समय में मनुस्य भेड़ चाल का हिस्ता होता जा रहा है देखता है कि यदि कोई व्यक्ति कहीं जा रहा है किसी को मानता है तो उसी के पीछे वह भी चल देता है किसी वी व्यक्ति को संतक तो ही आ रहे हैं और सच के सामने आने से कई लाखों लोगों का जीवन आधार हिन होता जा रहा है और अविश्यास उनके जीवन पर छा जाता है और अंधिवस्वास की भी परतुन के उपर आ जाती है देश के लिए सभी को जगाने की जरूरत है इश्वर के रूप को सही तर झाल